दोस्तों, यदि आपके पास भी इस तरह का soldering iron है और वो soldering iron आपका काम नहीं कर रहा है, यानी आपका soldering iron ख़राब हो गया है, तो आज की इस video को पूरा देखिए, क्योंकि आज की इस video में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूँ कि इस तरह के soldering iron को घर पर ही कैसे रिपेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि ये soldering iron काम कर रहा है कि नहीं। देखिए, ये है बिजली का बोर्ड। इस soldering iron के प्लग को मैं इसमें लगा देता हूँ और इसे ऑन करते हैं। ऑन करने के काफ़ी देर बाद तक देखिए अभी भी बिल्कुल ठंडा है, ये बिल्कुल गर्म ही नहीं होता है। मैं कितना भी देर तक इस soldering iron को ऐसे पकड़ के रखूं, बिल्कुल कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि ये बिल्कुल गर्म नहीं होता है। यानी इस soldering iron के अंदर का जो कॉयल होता है वो कॉयल ख़राब हो चुका है, यानी जल चुका है। तो आज हम लोग इस soldering iron के अंदर का जो कॉयल है उसे चेंज करना सीखेंगे। तो चलिए हम बिजली के बोर्ड से पहले प्लग को निकाल देते हैं। अब इसके बाद इस soldering iron को हम खोलेंगे। तो ये soldering iron दो जगह से खुलता है, एक तो यहाँ से खुलता है और दूसरा है यहाँ से। यहाँ से खोलने के बाद केवल हम तार को इसके कॉयल में जोड़ते हैं, लेकिन इसके अंदर जो कॉयल लगा है उसे खोलने के लिए हमें इसके स्क्रू को खोलना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ से खोल के दिखाता हूँ कि तार इसमें कनेक्ट है कि नहीं। देखिए, दोनों तार सही प्रकार से इसमें जुड़ा हुआ है, यानी यहाँ तार में कोई दिक्कत नहीं है। हमें इसके कॉयल को खोलना पड़ेगा और कॉयल को खोलकर हम इसे चेंज कर देंगे। सबसे पहली बात कि इसके अंदर जो कॉयल लगा है वो कितने वाट का है आपको ये पता होना चाहिए। यानी आपका ये soldering iron कितने वाट का है आपको यदि पता होगा तो आप इलेक्ट्रॉनिक दुकान पे जाकर इस तरह का soldering iron का कॉयल ला सकते हैं। देखिए, यह है element for soldering iron 220 volt से लेकर 230 वोल्ट तक। देखिए, ये है soldering iron का कॉयल, ये 25 वाट का है। यदि आपका soldering iron 50 वाट का है तो आप इलेक्ट्रॉनिक दुकान पे जाकर कि हमें 50 वाट के soldering iron का कॉयल चाहिए तो आपको दे देगा। हालांकि मेरा 25 वाट का है, इसलिए मैंने 25 वाट का कॉयल परचेज किया है। तो अभी हम क्या करेंगे, यह दोनों साइड से इसको खोल लेंगे। देखिए, इधर से खोलकर इसके तार को हम यहाँ से छुड़ा देते हैं। देखिए, ये है कॉयल का दो तार, इसको हमने खोलकर अलग कर लिया है। अब हम इसके स्क्रू को यहाँ से खोल देते हैं।
ये आगे वाला हिस्सा जो है soldering iron का बिट कहलाता है। ये soldering iron का ये जो कवर है ये दो हिस्से में होता है। देखिए, एक हिस्सा ये है और दूसरा हिस्सा इस साइड का है। तो इसको हम निकाल लेंगे। देखिए, ये देखिए निकल गया। एक हिस्सा ये है, इसको हम साइड में करते हैं। ये है soldering iron का बीट। ये मेरा soldering iron बहुत पुराना हो गया है, लगभग सात आठ साल का है, इसलिए इसमें पूरी तरह से जंग लग गया है। ये है soldering iron का क्वायल। देखिए देखिए ये दो हिस्से में होता है इस तरीके से। इसके अंदर में हमें इस बीट को लगाना पड़ता है ऐसे। ये भी बिल्कुल ख़राब हो चुका है तो इसको हम रखते हैं साइड में। और ये है नया वाला। तो इस कॉयल के अंदर हमें इस बीट को इस तरीके से फिट करना पड़ेगा। देखिए ऐसे। इसका जो होल है इसे हमें बाहर रखना है ताकि इसमें हम स्क्रू को टाइट कर सकें। लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, इस कॉयल के तार को इसके अंदर से डालकर हमें यहाँ पे बाहर निकालना है। देखिए एक बाहर निकल गया है, दूसरे को भी बाहर निकाल लेते हैं। देखिए दोनों तार को इस तरीके से बाहर निकाल लेना है और इस कॉयल को हमें यहाँ तक लाना है। देखिए यहाँ पे जो होल बना है इसके लास्ट तक हमें इस कॉयल को इस तरीके से लाना है। अब हम क्या करेंगे, ये तार तो बाहर निकल ही चुका है, इस तार में हमें इस तार को जोड़ना है, लेकिन उससे पहले हम इसको टाइट कर लेते हैं। soldering iron का ये जो बीट है इसके अंदर में हमें इस तरीके से डाल देना है, लेकिन इसके छेद को ध्यान देना है कि ये छेद बिल्कुल सीध में होना चाहिए। उसके बाद इसके कवर को हम इस तरीके से इसमें लगा देंगे। देखिए इसका ऊपरी हिस्सा भी लग चुका है। अब हम स्क्रू इसमें टाइट कर देते हैं। ये जो स्क्रू है इसे हमें अच्छी तरीके से टाइट करना है। यदि इसका स्क्रू लूज रहेगा तो इसका बीट बार-बार इधर-उधर हिलेगा, इसलिए हमें इसे अच्छी तरीके से टाइट कर देना है। अब हमें क्या करना है कि इसका एक-एक तार यहाँ जो छेद बना हुआ है इसके छेद में से डालकर बाहर निकालना है। देखिए दोनों साइड में यहाँ पे छोटा-छोटा होल बना है, इसके होल से हम बाहर निकालेंगे और इस वायर में यहाँ पे टाइट कर देंगे। तो इस वायर को भी थोड़ा-थोड़ा छील लेते हैं पहले। देखिए इस तरीके से हम तार को छील लेंगे। ये तार बहुत बड़ा है तो हम क्या करेंगे, इसके मोती को यहाँ तक निकाल कर थोड़ा सा तार को यहाँ पे बड़ा कर लेते हैं और इस कॉयल के तार में इस तार को हम लपेट देंगे।
इसी प्रकार से इस दूसरे साइड वाले को भी कर लेते हैं। देखिए, दोनों तार को हमने क्वायल के दोनों तार में जोड़ दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये जो बाकी बचा हुआ तार के साथ मोती है इसे हम थोड़ा सा अंदर डाल देंगे। उसके बाद एक तार लेंगे, इसके अंदर से डालकर हमें इस होल से बाहर निकालना है। थोड़ा सा हम इसको मोड़ लेंगे पहले, देखिए इस तरीके से। देखिए देखिए इस तरीके से हमें इसमें डालकर बाहर निकाल देना है और वापस से हमें इसमें लपेट देना है। तो देखिए इस दूसरे वाले को भी हमने अच्छे से लपेट लिया है। इसका जो बाकी तार है इसको हम कैंची से काट देते हैं ताकि ये शॉर्ट सर्किट ना हो। आप एक बार अच्छे से देख लीजिए कि दोनों तार कहीं भी आपस में टच ना हो। इसका जो बाकी बचा हुआ मोती है इसे हम अंदर कर देते हैं। इसका जो ऊपर कवर है इसे हम लगा देते हैं। लगाकर इस तरीके से टाइट कर देंगे। ये soldering iron बनकर तैयार हो गया है। देखिए इस soldering iron को हमने रिपेयर कर दिया है। इसके अंदर का जो कॉयल था उसे हमने चेंज करके नया कॉयल इसमें लगा दिया है। अब चलिए हम एक बार चेक कर लेते हैं कि ये soldering iron अभी गर्म हो रहा है कि नहीं। यहाँ पर बिजली का बोर्ड है तो इसके प्लग को हम बिजली के बोर्ड में लगा देंगे। देखिए इस तरीके से लगाकर इसे ऑन कर देंगे। अब थोड़ी देर हम वेट करेंगे और देखेंगे कि ये गर्म होता है कि नहीं। देखिए हल्का हल्का गर्म होना स्टार्ट हो गया है। इसे हम इसके ऊपर रखते हैं, नहीं तो ये कपड़ा जल जाएगा। देखिए ये गर्म भी हो रहा है और इसके साथ ही साथ इसमें से हल्का हल्का गंध आ रहा है। वो इसलिए कि हमने इसमें नया कॉयल डाला है, तो नया कॉयल होने की वजह से ये कुछ देर तक थोड़ा थोड़ा इसमें से सेंट आता रहेगा। जब ये कॉयल पुराना हो जाएगा तो इसमें से सेंट आना बंद हो जाएगा। देखिए अभी अच्छे प्रकार से गर्म हो गया है। अब मैं आप लोगों को इसमें रांगा लगा के दिखाता हूँ कि रांगा पिघलता है कि नहीं। थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ। देखिए ये कितनी अच्छी प्रकार से हीट हो रहा है। देखिए रांगा इसमें तुरंत पिघल जा रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग भी अपने पुराने soldering iron को घर पर ही रिपेयर कर सकते हैं। यदि आपके soldering iron का क्वायल ख़राब हो गया है तो आप अपने इस soldering iron के पुराने क्वायल को निकाल कर इसमें नया क्वायल लगा सकते हैं। वो भी मात्र पंद्रह रुपये में इसे ठीक कर सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली video में। तब तक के लिए thank you दोस्तों।